प्रश्न चौवन अभी हल करेंगे। तो प्रश्न है एक दशमलव तीन तीन एक का घात है माइनस एक जोड़ एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस दो जोड़ फिर डॉट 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 है, इसी तरह देखिए बढ़ता जा रहा है, यानी माइनस एक हुआ यहाँ पे घात, फिर माइनस दो, फिर हो जाएगा माइनस तीन घात एक दशमलव तीन तीन एक का, इस तरह बढ़ता हुआ देखिए माइनस सात घात तक गया है, यानी एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस सात बटा एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस दो जोड़ एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस तीन जोड़ फिर डैश डॉट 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 दिया है, फिर जोड़ एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस आठ। तो यहाँ पे माइनस दो से शुरू हुआ है घात में एक दशमलव तीन तीन एक का, फिर उसके बाद माइनस तीन, उसी तरह बढ़ता हुआ कहाँ गया है माइनस आठ तक, ठीक है। तो अगर हम ये जो हर में है यानी बटा में है, इसमें से एक दशमलव तीन तीन एक को कॉमन ले लें, ठीक है, तो माइनस दो से माइनस एक हो जाएगा, ठीक है, एक कम, एक इधर कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक, यहाँ पे हो जाएगा माइनस दो और यहाँ पे हो जाएगा माइनस सात, ठीक है। तो देखिए ऊपर में माइनस एक, माइनस दो, माइनस सात, तो इससे इसको काट सकते हैं, ठीक है। तो इसको लिखेंगे एक दशमलव तीन तीन एक कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे देखिए कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो उसको अगर ऊपर माइनस एक घात होगा, अगर यहाँ पे कॉमन लेंगे तो देखिए इसमें से अगर कॉमन लेंगे तो माइनस एक घात होगा, तो अगर इसको हम ऊपर भेजेंगे, जैसे देखिए जैसे यहाँ पे हम कॉमन ले रहे हैं ले रहे हैं देखिए इसमें से, ठीक है, तो एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस एक कॉमन लेंगे, तो यहाँ पे मंझला कोष्टक लगाएंगे तो ये हो जाएगा एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस एक जोड़ एक दशमलव तीन तीन एक का घात ये हो जाएगा माइनस दो, क्योंकि एक कॉमन ले लिया है इधर तो एक एक घट जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस दो था तो माइनस एक हो जाएगा, माइनस तीन है तो माइनस दो हो जाएगा, फिर डॉट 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 देंगे, पहले जोड़ का चिन्ह दे देंगे, फिर डॉट डॉट डॉट, अब इसको लिख देंगे एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस सात। तो यहाँ पे माइनस आठ है तो माइनस सात हो जाएगा, क्योंकि एक को हम कॉमन लिया है यहाँ पे। अब देखिए इससे ये कट जाएगा, ठीक है, तो इससे ये कट जाएगा क्योंकि देखिए यहाँ भी माइनस एक घात है, यहाँ भी है, यहाँ पे माइनस दो है और यहाँ पे माइनस सात है, तो ये भी देखिए गुना में ही है, ठीक है। देखिए यहाँ पे गुना में है और ये ऊपर सिर्फ इतना है, तो इससे ये कट जाएगा क्योंकि एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस एक, यहाँ भी है एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस एक, जोड़ यहाँ भी जोड़ यहाँ भी जोड़, एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस दो, एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस दो, जोड़ एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस सात, एक दशमलव तीन तीन एक का घात माइनस सात। तो इससे इसको काट लेंगे। अब यहाँ पे माइनस एक घात है तो इसको ये हर में है तो इसको अंश में कर लेंगे तो हो जाएगा एक दशमलव तीन तीन एक, ठीक है। तो माइनस एक घात था तो इसको अंश में कर लेंगे तो घात माइनस में इसीलिए माइनस हट जाएगा, घात एक हो जाएगा। तो घात एक को लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब पूरा पे घात कितना है दो बटा तीन, देखिए क्वेश्चन में ही दिया हुआ है पूरा पे घात है दो बटा तीन, तो इसका घात लिख देंगे दो बटा तीन। तो एक दशमलव तीन तीन एक, तो एक दशमलव तीन तीनों को हम लिख सकते हैं दशमलव देखिए हटा करके एक एक हज़ार तीन सौ इकतीस, यानी दशमलव अगर हम मान लें कि दशमलव नहीं है तो क्या लिख सकते हैं एक हज़ार तीन सौ इकतीस। तो एक हज़ार तीन सौ इकतीस कैसे आता है, ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह करने पे, ठीक है। ग्यारह गुना ग्यारह करेंगे तो एक सौ इक्कीस आएगा, एक सौ इक्कीस को ग्यारह से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा एक हज़ार तीन सौ इकतीस। तो इसको हम लिख देंगे बराबर तो यहाँ पे एक दशमलव तीन तीन एक है तो उसको एक दशमलव एक लिख लेंगे, क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक है। देखिए एक दशमलव तीन तीन एक, तीन अंक है तो एक दशमलव एक गुना एक दशमलव एक गुना एक दशमलव एक, इस तरह से, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक, दशमलव के बाद एक अंक और दशमलव के बाद एक अंक, तो तीनों मिलके तीन अंक हो गया दशमलव के बाद। तो तो एक दशमलव तीन तीन एक को लिख सकते हैं एक दशमलव एक गुना एक दशमलव एक गुना एक दशमलव एक, तो इसको लिख लेंगे एक दशमलव एक का घात तीन, यानी एक दशमलव तीन तीन एक को लिख सकते हैं एक दशमलव एक का घात तीन और पूरा पे घात दो बटा तीन, क्योंकि पूरा पे घात है दो बटा तीन, प्रश्न में ही है। तो तो जब भी घात पे घात रहे तो गुना हो जाता है घात, तो हो जाएगा एक दशमलव एक का घात तीन गुना दो बटा तीन, तीन से तीन कट जाएगा तो बराबर हो गया एक दशमलव एक का घात दो बराबर, अब ग्यारह गुना ग्यारह करेंगे तो एक सौ इक्कीस आएगा। अगर हम मान लें कि यहाँ पे दशमलव नहीं है तो ग्यारह हुआ, तो ग्यारह गुना ग्यारह एक सौ इक्कीस, ठीक है, क्योंकि घात दो है। अब दशमलव के बाद एक अंक है तो इसका वर्ग करने पे दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो दाईं ओर से दो अंक के पहले दशमलव लगा लेंगे। तो इसका उत्तर क्या आ गया एक दशमलव दो एक, तो इसका उत्तर आ गया एक दशमलव दो एक। तो इस तरह इसको हल करेंगे। प्रश्न पचपन, तो प्रश्न पचपन में है एक माइनस एक बटा तीन गुना एक माइनस एक बटा चार गुना एक माइनस एक बटा पाँच डॉट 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 एक माइनस एक बटा एन। तो ये प्रश्न दिया हुआ है। तो अगर हम तीन लघुत्तम लेंगे तो तीन गुना एक तीन, तीन में से एक गया तो दो बटा तीन इसको लिख सकते हैं। तो लिख लेंगे दो बटा तीन, कोष्टक हटाएंगे तो गुना हो जाएगा, क्योंकि कोष्टक के बाद कोई चिन्ह नहीं है तो गुना का चिन्ह देंगे। चार लघुत्तम लेंगे तो चार गुना एक चार, चार में से एक गया तो तीन, यानी तीन बटा चार इसको लिख लेंगे। पाँच लघुत्तम लेंगे तो पाँच गुना एक पाँच, पाँच में से एक गया चार, यानी चार बटा पाँच।
गुना फिर डॉट डॉट डॉट, यानी इस तरह बढ़ता जा रहा है। देखिए दो बटा तीन, तीन बटा चार, चार बटा पाँच, पाँच बटा छः, छः बटा सात, इस तरह से बढ़ता जा रहा है। तो अंत कहाँ पे हुआ है, यानी एन लघुत्तम लेंगे तो एन गुना एक एन, एन माइनस एक, यानी एन माइनस एक बटा एन, इसको लिख लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कोष्टक लगा देंगे मंझला। तो इस तरह हम इसको लिख सकते हैं, इसको लघुत्तम लेकर के, ठीक है। अब देखिए तीन से तीन कट गया, चार से चार कट गया, पाँच से पाँच, यहाँ पे भी पाँच बटा छः होगा, फिर छः बटा सात, सात बटा आठ, इस तरह से बढ़ता जाएगा, तो पाँच से पाँच कट जाएगा, ठीक है। तो एन माइनस एक बटा एन, उसी तरह देखिए एन माइनस एक भी कट जाएगा, क्योंकि नीचे जैसे तीन से तीन कट गया, चार से चार, पाँच से पाँच, इसी तरह एन माइनस एक भी यहाँ पे जो आएगा इसके आगे का संख्या उससे कट जाएगा। तो क्या बचा यहाँ पे, हर में एन बचा और अंश में दो, यानी इसका उत्तर हो जाएगा दो बटा एन। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, दो बटा एन।